नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teaching Wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है और एक बहुत ही बेहतरीन इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ मैं आज शेयर करने वाला हूं। एक्चुअली क्या है कि हम डिफरेंट टीचिंग एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो बीपीएससी हो, चाहे वो आपका, अ, केवीएस हो, एनवीएस हो या फिर उत्तर प्रदेश में होने वाली कोई भी शिक्षक भर्ती हो। लेकिन हर स्टेट में कुछ ना कुछ वजह से जो टीचिंग वैकेंसीज हैं वो रुकी हुई हैं या फिर आने वाली हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूं तो ऐसी ही एक वैकेंसी आप सभी के सामने आज आई है, तो आइए इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो एक बहुत बेहतरीन वैकेंसी है, आप सभी लोग अगर इसकी, अ, पात्रता को अगर आप फुलफिल करते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को अगर आप फुलफिल करते हैं, तो आप इस वैकेंसी में Apply कर सकते हैं और अपने सपनों की जो जॉब है टीचर वो आप पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कौन सी वैकेंसी है जो यहाँ पर निकली है। <clears throat> ध्यान से देखेंगे सारे लोग यहाँ पर। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये आपका, आ, सत्रह दस दो हजार तेईस आज ही का एडवर्टाइजमेंट है और इसमें एक साफ साफ लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट नोट है कि only online application will be accepted, application receive, ठीक है। तो यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके स्टार्ट होंगे, कब से होंगे पहले बताते हैं कौन सी जॉब है, कहाँ पे ये जॉब है ना, ये समझ लेते हैं पहले। तो एजुकेशन डिपार्टमेंट चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने, आ, ये वैकेंसी निकाली है, यानी कि आपने अभी कुछ दिन पहले जो है, आ, चंडीगढ़ में, आ, फॉर्म भरा था पीआरटी का। तो अभी चंडीगढ़ में जो है एक और वैकेंसी आपको देखने के लिए मिलेगी। चंडीगढ़ से अगर आप हैं या फिर वहां पर Apply करना चाहते हैं जॉब के लिए तो आपके लिए एक अच्छा मौका है। तो इसमें, अ, वैकेंसीज जो ज़्यादातर निकाली गई हैं वो पीजीटी लेवल, लेवल की निकाली गई हैं, आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। तो जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो पीजीटी लेवल की हैं और पीजीटी लेवल पर कौन-कौन से सब्जेक्ट में है, कितनी कितनी वैकेंसी है, इसके बारे में एक बार हम क्लियर, अ, यहाँ पर ले लेते हैं। देखो जो ओपनिंग डेट है एप्लीकेशन का वो पच्चीस दस दो हजार आपका तेईस है, यानी कि ये जो वैकेंसीज हैं आपकी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को आपकी, अ, निकलने वाली है और ये ग्यारह बजे से स्टार्ट हो जाएंगे इसके फॉर्म। क्लोजिंग डेट है इसके एप्लीकेशन की सोलह ग्यारह, यानी कि सोलह नवंबर तक आप इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो सोलह नवंबर दो हज़ार तेईस लास्ट डेट होगा ऑनलाइन फॉर्म के फिल करने का। तो ये पच्चीस अक्टूबर को निकलेंगे और सोलह नवंबर तक आप इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पर, candidate will be required to click recruitment on the website W W W dot आपका C H, D E D, D, C H D education dot G O V dot I N, submit the application education department, ठीक है। और ये टोटल अप टू नाइंटी एट पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है, अ, निकाली गई है वैकेंसी, लेक्चरर पोस्ट के लिए निकाली गई है। लिखा भी हुआ है post of the lecturer PGTs. कौन कौन से सब्जेक्ट में ये वैकेंसी है इसके बारे में एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर मैं बात करता हूँ बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए, तो बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए पांच वैकेंट पोस्ट हैं और, अ, कैटेगरी वाइज पोस्ट यहाँ पर आपको दी गई हैं। अ, केमिस्ट्री के लिए छह पोस्ट हैं, इकोनॉमिक्स के लिए दो हैं, इंग्लिश के लिए ट्वेंटी थ्री हैं, ज्योग्राफी के लिए तीन हैं, हिंदी के लिए दस हैं, हिस्ट्री के लिए चार हैं, होम साइंस के लिए आपकी तीन है, मैथमेटिक्स की बात करें तो चार पोस्ट हैं, म्यूजिक वोकल के लिए दो हैं, फिजिकल एजुकेशन छः हैं, फिजिक्स के लिए सात हैं, पॉलिटिकल साइंस नौ हैं, पंजाबी के लिए सात हैं, संस्कृत के लिए दो हैं, सोशियोलॉजी के लिए पांच हैं। तो कुल मिलाकर अगर मैं बात करता हूं तो 98 पोस्ट हैं, जिसमें सैंतालीस जनरल की हैं, सोलह एससी की हैं, छब्बीस ओबीसी की हैं और नौ ईडब्ल्यूएस की हैं। pw की चार हैं आपकी और ईएसएम की आपकी नौ है। क्या क्या इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है और क्या क्या रिजर्वेशन मिलने वाला है, इसको एक बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, reservation for the benchmark disability as defined in the area of education teaching by gazette of India. ठीक है, तो यहां पर <clears throat> candidate appointed against the PWD and ESM quota will consume the post from the respective category to which they belong, that is general, SC और ओबीसी। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इंस्ट्रक्शन रिगार्डिंग रिजर्वेशन पॉलिसी आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार जो है वही यहाँ पर लागू होंगे। ठीक है, जिसकी कॉपी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। पे स्केल की एक बार बात कर लेते हैं कि पे स्केल इसमें कितना रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिएगा पोस्ट ऑफ लेक्चरर, इसका जो पे स्केल है 9300 से 34800 प्लस ग्रेड पे 4800, notified by the Chandigarh administration, finance department, account branch, vide notification this this this. ठीक है, तो यहां पर आप देखिएगा चौंतीस हजार नौ नौ हजार तीन सौ से चौंतीस आठ सौ का आपका साथ में प्लस ग्रेड पे अड़तालीस को है, ये आपका टोटल इसमें सैलरी स्ट्रक्चर रहने वाला है। तो अच्छी खासी सैलरी है, आप Apply कर सकते हैं यहाँ पर। <clears throat> इसके अलावा फॉर्म की फीस कितनी है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आपके जो ऑनलाइन फॉर्म है 25 अक्टूबर को निकलने वाले हैं और ये 11 बजे से स्टार्ट हो जाएंगे सुबह के। साथ के साथ में इसमें जो नॉन रिफंडेबल फी है एक हजार रुपये है आपका। ठीक है, in case of SC candidate, अगर आप एससी कैंडिडेट हैं तो ये आपका है, सॉरी पांच सौ रुपये है एससी कैंडिडेट के लिए, अदरवाइज एक हजार रुपये फीस है जनरल कैंडिडेट के लिए। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे, तो फी जो है वो जनरल कैंडिडेट के लिए एक हजार है और आपका अगर एससी कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए पांच सौ रुपये की फीस है। ठीक है, आगे इसके अलावा बात करते हैं और क्या-क्या चीजें यहां पर दी गई हैं। Merit list for the selection will be prepared on the basis of total marks obtained in the objective type test. One objective type test 150 marks will be conducted. Qualifying marks of the test is 40% for the candidate. No interview will be conducted. मतलब कोई भी इंटरव्यू इसके लिए कंडक्ट नहीं करा जाएगा। सबसे अच्छी चीज आप सभी के लिए कि कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा इसमें, नो इंटरव्यू। ठीक है, केवल रिटर्न बेस के नंबर के बेसिस पे आपको सिलेक्शन यहाँ पे दे दिया जाएगा और उसमें भी 40% मार्क्स आपको लाने हैं मेरिट लिस्ट में आने के लिए, ठीक है। इसके अलावा all the notice and update will be uploaded on the website, ठीक है, on the regular basis. The number of vacancies advertise may be vary as per requirement. तो नंबर ऑफ वैकेंसी जो है ये घट और बढ़ सकती हैं एज पर द रिक्वायरमेंट। तो इसमें ये चीज आपकी दी गई है। तो आपके पास में एक और मौका है दोस्त, आप इसमें Apply कर सकते हैं अगर आप इसके क्वालिफिकेशन को पूरा करते हैं तो, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये आपके पास एक सुनहरा अवसर है। आप सभी लोग इस सुनहरे अवसर का फायदा उठाकर अपने जो ड्रीम जॉब है टीचर बनने की, जिसके लिए आप इतने दिनों से प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसको आप जो है पूरा कर सकते हैं। तो इसके बारे में और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, फिर आपको इसको <clears throat> बता देते हैं यहाँ पर, ठीक है। यस, तो इसमें आपका इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिएगा क्वालिफिकेशन क्या है एकेडमिक स्ट्रीम में, यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, ठीक है। तो एकेडमिक स्ट्रीम के अंदर आपने post graduate degree in relevant subject with at least 50% marks in aggregate from the recognised university, कि आपके पास जो है 50% मार्क्स के साथ में पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए आपकी। बैचलर ऑफ एजुकेशन होना चाहिए आपके पास में जो है बीएड का जो डिप्लो डिग्री है वो आपके पास होनी चाहिए 45% अंकों के साथ में, ठीक है, with the relevant teaching subject. जो भी आपका रेलेवेंट टीचिंग सब्जेक्ट है, आप मैथ से करना चाहते हैं तो मैथ से, हिंदी से करना चाहते हैं तो हिंदी से। आपके पास में इसके अलावा और लिखा हुआ है, या फिर आपने टू ईयर का इंटीग्रेटेड एमएससी एड कोर्स कर रखा हो, ठीक है, इसको हम इंटीग्रेटेड कोर्स बोलते हैं, इसमें एमएससी और आपका बीएड साथ में हो जाता है। Course of lectures in science subject with at least 50% marks in aggregate, मतलब टोटल 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। इसके अलावा आपने फिजिकल एजुकेशन की बात करते हैं तो फिजिकल एजुकेशन में आपने एमए इन फिजिकल एजुकेशन कर रखा हो 50% अंकों के साथ में, aggregate from the recognised university, ठीक है। एग्रीगेट का मतलब होता है टोटल किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, या फिर बैचलर ऑफ एजुकेशन आपने कर रखा हो 45% अंकों के साथ में, ये होना जरूरी है आपका, ठीक है। बीएड आपका नेसेसरी है इसके अंदर, तो कोई भी आप पोस्ट के लिए Apply कर रहे हैं तो बीएड इसमें कंपलसरी है। साथ में आपने जो आपका पोस्ट ग्रेजुएट है, आपने एमएससी कर रखी हो या एमए कर रखा हो, तो वो उसके अकॉर्डिंगली आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग रेस्पेक्टिव पोस्ट में Apply यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा एक नोट यहाँ पर दिया गया था, department of personnel Chandigarh administration issued instruction by memo number this regarding mandatory basic ICT skills भी जरूरी है वहां पर, मतलब बेसिक कंप्यूटर स्किल भी आप सभी को आनी नेसेसरी है, तो ये भी इसमें मेंशन करके यहाँ पर दिया गया है। Mode of selection and scheme of marks के बारे में एक बार बात कर लेते हैं।
देखिएगा तो mode of selection and scheme of examination for the post of lecturer. तो इसमें आपका पहले एग्जामिनेशन लिया जाएगा, लिखा हुआ है कि merit list for the selection will be prepared on the basis of total marks obtained in the objective type test. तो एक ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट लिया जाएगा 150 नंबर का, जो इस तरीके का होगा। Part A and part B will be conducted in single and multiple shift sessions. Qualifying marks for each part, ठीक है, part A part B will be separately, ठीक है। तो दोनों के क्वालिफाइंग मार्क्स सेपरेटली होंगे। पार्ट वन में आपको 40% मार्क्स अलग लाने होंगे, पार्ट टू में 40% मार्क्स अलग लाने पड़ेंगे आपको, ठीक है। तो ये यहाँ पर रिटन टेस्ट का होगा, total marks 150, total number of question 150। Time जो होगा पार्ट ए के लिए 50 मिनट का होगा और ये सिंगल शिफ्ट में होगा, और पार्ट बी जो है 100 मिनट का होगा आपका ये, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसमें क्या क्या आएगा, किस तरीके से हम देख सकते हैं, तो एक बार देख सकते हैं इसको। तो पार्ट ए जो है 50 मार्क्स का होगा, 50 क्वेश्चन इसके अंदर होंगे। इसमें जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग आएगी, 12 क्वेश्चन होंगे इसके। Information and communication technology ICT, teaching aptitude and pedagogy जो है बारह बारह क्वेश्चन आएँगे इसके। Arithmetic and numerical ability, mathematics वगैरह के क्वेश्चन आएँगे इसमें 12 question. Test of English, Hindi, Punjabi language and the comprehension, तो पांच, पांच, दस, पांच और ये आपका चार, तो ये इसमें चौदह क्वेश्चंस होंगे। क्वेश्चन का रिस्पेक्टिव भी दिया गया है, पांच क्वेश्चन इंग्लिश, पांच हिंदी और चार पंजाबी, ठीक है। तो ये पार्ट वन का था। अब हम बात कर लेते हैं पार्ट टू। पार्ट टू में क्या क्या आएगा एक बार देख लेते हैं। Yes, questions relating to subject specific relating to the post, hundred question इसमें आएंगे पार्ट बी में। ये यहां पर मेंशन करके दिया है पांचवें नंबर पे पार्ट बी। ये पार्ट बी वाला है, सौ मार्क्स के सौ क्वेश्चन इसके अंदर होंगे और ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। मान लें कि आप मैथ्स से पीजीटी का फॉर्म भर रहे हैं तो आपके मैथ्स के हंड्रेड क्वेश्चन यहां पर पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। Minimum qualifying marks for each part, part A and part B will be separately forty percent, मतलब दोनों में आपको चालीस परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे, ठीक है। यानी कि जो पार्ट ए है <clears throat> तो पार्ट ए टोटल पचास नंबर का है, तो इसमें क्वालिफाई करने के लिए इसका चालीस प्रतिशत मार्क्स बीस नंबर आपको लाने पड़ेंगे, ठीक है। और पार्ट बी जो है आपका, ये आपका सौ नंबर का है और इसका चालीस प्रतिशत मार्क्स यानी चालीस नंबर आपको इसमें लाने पड़ेंगे, तो आप मेरिट लिस्ट में आप नाम बना सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका क्या है, negative marking will be applicable and zero point two five की नेगेटिव मार्किंग है इसमें, यानी कि वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर। यानी कि आप अगर एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक बटे चार नंबर या two point zero point two five number आपके माइनस हो जाएंगे वहां से। आगे लिखा गया question in the test for part B will be based on the relevant subject and the difficulty standard will be as per the qualification mentioned in the advertisement. तो मतलब कि <clears throat> क्वेश्चन पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल रहेगा वो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन के लेवल का रहने वाला है, यानी कि पीजी लेवल का आपका जो है पेपर वहां पर पूछा जाएगा। साफ साफ इसमें मेंशन करके लिख दिया गया है।
Examination questions will be bilingual होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएंगे पेपर आपके, except for the language papers. तो जो लैंग्वेज पेपर है जिस लैंग्वेज का होगा उस लैंग्वेज में आएगा, अदरवाइज जो जनरल क्वेश्चंस हैं वो दोनों लैंग्वेज में आपके दिए जाएंगे वहां पर। इसके अलावा medium of examination part B for the post of lecturer in physics, chemistry, biology and mathematics will be in English only. अब इसमें कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके क्वेश्चंस जो हैं केवल इंग्लिश में ही आएंगे, लाइक आपके फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के और आपके मैथ्स के क्वेश्चंस जो होंगे आपके ये इंग्लिश ही रहने वाला है इनका जो एग्जामिनेशन मोड है आपका। सिलेक्शन प्रोसीजर की एक बार मैं बात कर लेता हूं कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है यहाँ पर, तो इस पर भी एक बार नजर डाल लेते हैं what is the selection procedure. तो all the candidate who submit online application along with the requisite fees और not before the closing date will be issued admit card appear in the written examination without checking the eligibility condition. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, फिर एडमिट कार्ड रिलीज होंगे, एग्जाम आप देंगे फिर उसके बाद में, ठीक है, उसके बाद में मार्क्स ऑब्टेन करेंगे आप रिटन टेस्ट में, उसके बाद एक मेरिट लिस्ट तैयार करी जाएगी। ये रहा, in case two or more candidate are having the same marks in written test then a candidate having the higher marks in B Ed will be rank higher in the merit list. अब यहां पर एक हैक है कि मान लिया कि दो स्टूडेंट के नंबर सेम है, मतलब एक स्टूडेंट के 90 नंबर है, दूसरे के भी 90 नंबर आ गए। अब इन दोनों में से किसको सेलेक्ट करेंगे, ये ये स्टूडेंट ए है और ये स्टूडेंट बी है। तो मान लेते हैं स्टूडेंट ए के बीएड में ज्यादा मार्क्स हैं, तो ए के बीएड के अंदर ज्यादा मार्क्स हैं तो ए वाले स्टूडेंट को जो है सेलेक्ट कर लिया जाएगा, है ना। तो जिसके बीएड में ज्यादा नंबर होंगे उसको सेलेक्ट कर लिया जाएगा इन केस ऑफ अगर दोनों के रिटन एग्जाम में मार्क्स समान आते हैं तो, ठीक है। आगे लिखा गया है कि merit list will be prepared on the basis of marks in written test will be uploaded on the website. ठीक है, आगे लिखा है in first round candidate to be called for scrutiny of original document under each category will be 3 times the number of post under each category, मतलब 3 टाइम्स ऑफ कैंडिडेट्स को वहां पर बुलाया जाएगा ईच कैटेगरी के अंदर। मतलब अगर 100 वैकेंसी है तो 300 लोगों को वो बुलाएंगे वहां पे। तो list of the list of selected candidate will be prepared on the basis of total marks obtained in the objective type test. Final merit list of selection will be released after the checking of eligibility condition of ICT training certificate. तो फाइनल मेरिट लिस्ट जब बनेगी उसमें आपके कंप्यूटर स्किल भी आपकी देखी जाएगी। अगर आपके अंदर कंप्यूटर स्किल्स अच्छी है तो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। ठीक है, तो ये इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको पता होनी जरूरी है इसको फॉर्म को फिल करने से पहले। Provisional appointment letters will be issued to the selected candidate after checking verification of eligibility condition, verification of document. तो जो फाइनल ऑफर लेटर है, अपॉइंटमेंट लेटर है, वो वेरिफिकेशन के बाद ही होगा, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। ठीक है, एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो एज लिमिट आपकी 21 से 37 साल के बीच में होनी चाहिए। Candidate age should be strictly between आपका 21 to 37 years as on 1/1/2023। तो 1/1/2023 को उनकी जो एज है 21 से 37 साल के बीच में होनी चाहिए। तो relaxation S C, OBC, ESM, pw and other category candidate will be given as the instruction issued by government. तो जो गवर्नमेंट के रूल्स है ना डिफरेंट कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन के, उसके अकॉर्डिंग ही आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा। तो age relaxation to other category will be given as per the instruction of government of India. No candidate will be accorded age relaxation and benefit of reservation unless he or she attaches the required certificate issue by the competent authority at the time of document verification. ऐसे छात्रों को जो रिलैक्सेशन चाहते हैं उनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अगर डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो उनको रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा वहां पर, ठीक है। तो ये आपका सारी चीजें हैं। प्रोसीजर क्या रहेगा ऑनलाइन सबमिशन का ये बता देता हूं, देखिएगा। Application can be submitted only online. Online application होंगे, 25 तारीख से शुरू हो जाएंगे अक्टूबर से, ठीक है, और 16 नवंबर तक आप इसको फिल कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट इसकी लिखी हुई है W W W dot C H D education dot G O V dot I N, ठीक है। इसके अलावा ये सारी चीजें हैं, प्रिंट ले लेंगे आप इसका। तो ये कुछ आपकी इंफॉर्मेशन थी, आई थिंक आप सभी के लिए यूजफुल इंफॉर्मेशन होगी। एक इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है तो आप सभी को जो है Apply करना चाहिए जो भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं गाइस, ठीक है। तो जितने भी छात्र एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए उन सभी को इस पोस्ट में Apply करना चाहिए। 21 साल से 37 साल के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए। अगर रिलैक्सेशन मिल रहा है तो गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग देख लेंगे आप लोग, ठीक है। तो उम्मीद है आप सभी को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो आप सभी लोग जो है प्रिपेयर करिए एग्जामिनेशन के लिए और जुड़े रहिए Teaching Wallah के साथ। So all the best guys and take care, thank you and bye bye.